लोकसभा की तारीख तय हो चुकी है। गठबंधन करने में कांग्रेस से बीजेपी आगे। सित्तर दिन बाद 23 मई को पता चलेगा किसका टाइम आएगा। सत्तरवीं लोकसभा चुनाव के लिए बिगुल बज चुका है। 11 अप्रैल से 19 मई के बीच सात चरणों में 90 करोड़ मतदाता अगली सरकार चुनेंगे। सत्तर दिन बाद पता चलेगा कि किसका टाइम आएगा। राजनीतिक पार्टियां चुनाव की तैयारी में जोर से जुटी हुई है। पार्टियां दावा कर रही है कि वे चुनाव के लिए पूरी तरह तैयार है। राजनीतिक पंडितों का मानना है कि ये चुनाव गठबंधन का चुनाव है। इस मंत्र को बीजेपी ने सबसे पहले समझा, इसलिए वह कांग्रेस की तुलना में अन्य पार्टियों से गठबंधन करने में आगे निकल गई। आज की तारीख में बीजेपी ज़्यादातर बड़े राज्यों में गठबंधन कर चुकी है, सीटों का बंटवारा हो चुका है। वहीं कांग्रेस और उसकी सहयोगी पार्टियां सीटों के बंटवारे को लेकर उलझी हुई है। आज की तारीख में बीजेपी का पलड़ा भारी है। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक बीजेपी अब तक 29 पार्टियों से गठबंधन कर चुकी है। उत्तर प्रदेश सपा, बसपा और आरएलडी का गठबंधन भारी। उत्तर प्रदेश में बीजेपी अपने सहयोगी दलों को अपना दल और सुहेल देव भारतीय समाज पार्टी को मनाने में कामयाब रही है। तीनों पार्टियां सात चुनावों में मैदान उतरेगी। एनडीए ने 2014 के लगभग लोकसभा चुनाव में शानदार प्रदर्शन करते हुए तोहत्तर सीट जीती थी। वहीं 2014 के लोकसभा चुनाव में मात्र दो सीट जीतने वाली कांग्रेस अकेले चुनाव लड़ रही है। यूपी में तीसरा मोर्चा आरएलडी, सपा और बसपा गठबंधन का है। तीनों पार्टियां मिलकर चुनाव लड़ रही है। यूपी के त्रिकोणीय मुकाबले में गठबंधन की वजह से सपा, बसपा और आरएलडी का पलड़ा भारी दिख रहा है। सपा, बसपा और आरएलडी के साथ आने से यह एनडीए की स्थिति कमजोर हुई है। Bureau report, New Delhi, GNA India.